नमस्ते बच्चों, अब मैं हज़रूं आपके सामने एक बहुत छोटा सा टापिक लेकर प्रत्यावर्ती धारा और दिश्ट धारा में अंतर, ठीके इसके पूरवाले वीडियो में हमने प्रत्यावर्ती धारा को दिश्ट धारा में परिवर्तित करने की युक्ति के बारे मे पढ़ा था, अब यहां पढ़ते हैं प्रत्यावर्ती धारा और दिस धारा में अंतर कैसे याद किया जाए, ठीके, देखे, प्रत्यावर्ती धारा और दिस धारा में अंतर याद करने के लिए सबसे पहले आप एक प्रत्यावर्ती धारा का संकेत माइंड में रखिए, यह प और इसके आधार पर हम इसके अंतर की बात करेंगे, प्रत्या वर्टी धारा अल्टनेटिंग करेंट और दिज धारा टेहरा, तेकर सब से पहला बिंदू हमारे पास है, इसका परीमान और दिशा दोनों आवरती रूप से बदलते रहे। तो यह इस graph में देखी है, इसका परिमान, यहाँ पर 0 था, यहाँ पर परिमान कितना है, 0 है, यह धीरे धीरे धेखो बढ़ रहा है, फिर 0 हुआ, फिर negative side में बढ़ा और फिर 0 हुआ, तो यह आवर्ती रूप से बढ़ रहा है, परिमान भी बढ़ रहा है, और इसकी दिशा उपर भी जा रहा है और ये नीचे भी जा रहा है तो जब इसका परिमान और दिशा दोनों बदले तो प्रत्यावरती धारा लेकिन ये परिमान बदले या नहीं बदले उसकी दिशा निश्चित रहती हो तो उसे हम कहते हैं डारेक्ट करें तो अब इसमें क्या हो गया ये प तो उटा सा difference यह याद करिएगा। दूसरा है समान वोल्टा की दिश्ध धारा से अधिक खतरनाक है। मतलब प्रत्यावर्ती धारा दिश्ध धारा से खतरनाक है। AC, DC से जादा खतरनाक है। और इसका उल्टा है कि यह समान वोल्टा की प्रत्यावर्थी धारा से कम खतरनाख है। इसको याद करने का तरीका याद रखिएगा। AC हमारे घरों में आता है और DC जो सेल होते हैं, बैटरीज होती हैं, उनमें DC होती है, डारेक्ट करेंट होता है। तो आप देखो DC टर्मिनल को अगर आप कहीं 12 वोल्ट या 14 वोल्ट, 16 वोल्ट का DC करेंट अगर आपको मिला है और यहाँ AC मिला है, तो AC खतरनाख है और DC उसकी तुलना में कम खतरनाख है। तीसरा है, ट्रांस्फार्मर का उपयोग करके इसकी वोल्टता बदली जा सकती है। प्रत्यावर्ति धरा की साहिता से विद्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्यूत्य इसमें परीमान और दिशा बदल रहे हैं। इसकी साहिता से विद्जय चुमबक नहीं बनाए जा सकते हैं। इसकी सायता से विद्यू चुम्बक बनाया जा सकते हैं इस तरह से आप इस प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा Thank you